अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफात ज़ुलेखास किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं नागपुर का फेमस chicken korma. वैसे इसे तौला भी कहते हैं, जो सिर्फ मटन में बनाया जाता है, बट मैं आज आपके साथ चिकन की recipe शेयर कर रही हूँ इसकी। तो चलिए शुरू करते हैं। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी डिश बनाते हैं आज की। चलिए एक कढ़ाई का चूल्हा फास्ट आंच पर चालू कर दीजिए। उसमें डाल दीजिए वन फोर्थ कप सरसों का तेल और उसे बहुत अच्छा गर्म हो जाने दीजिए। धुआं निकले तक गर्म हो जाने दीजिए। जब धुआं निकलने लगे तो चूल्हे को कर दीजिए बंद और इसे हल्का ठंडा हो जाने दीजिए तेल को। फिर हमारा जो रेगुलर तेल है ना, उसमें वो थोड़ा और ऐड कर दीजिए और इसमें मैं डाल देती हूँ तीन मीडियम साइज़ की स्लाइस करी हुई प्याज। थोड़ी सी प्याज फ्राई हो जाए तो क्या कीजिए, जब प्याज फ्राई हो जाए तो साइड पे कर दीजिए सारी प्याज़ों को और बीच में स्पेस मिलेगी तो तेल खुद ब खुद बीच में आ जाएगा और उसके अंदर डाल दीजिए वन फोर्थ कप बारीक कटा हुआ लहसुन। इसमें अदरक नहीं पड़ता ये वाली चिकन के अंदर। और इसमें डाल दीजिए और इसे आधे मिनट तक इसी तरीके से थोड़ा सा फ्राई कर लीजिए। बीच में ये जो लहसुन है ना, उसे इस तरीके से बार बार चलाते हुए बीच में ही थोड़ा सा चलाते रहिएगा। आधा एक मिनट हो जाए तो पूरी तरीके से मिक्स कर लीजिए और ये जो प्याज है उसे लाल हो जाने दीजिए, लाइट गोल्डन ब्राउन हो जाने दीजिए। तब तक ये प्याज को फ्राई करें बार बार चलाते हुए फास्ट आंच पर। चलिए लाइट गोल्डन ब्राउन हो गई है प्याज, आप देख सकते हैं। तो उसी में भी हमारा जो लहसुन है वो भी अच्छे से रोस्ट हो चुका है, आप देख सकते हैं, और जला नहीं है। अगर आप पहले डाल देते हो ना तेल में तो बाय the time हम प्याज को फ्राई करते हैं तो लहसुन जल सकता है ना। तो चलिए अब लाइट गोल्डन ब्राउन हो गई हमारी प्याज। यहाँ पर मैंने एक किलो तक की चिकन ली है। आप चाहें तो पीसेस बड़े रख सकते हैं और इसकी चर्बी निकाल लीजिए, दो तीन पानी से धोकर दस पंद्रह मिनट छन्नी के ऊपर निताने रहने दीजिएगा और उसके बाद हमारी ये चिकन इसमें डाल दीजिए और इसे बार बार चलाते हुए तब तक मीडियम आंच पर फ्राई करें जब तक ये जो चिकन है ना उसका कलर चेंज नहीं हो जाता तब तक। दरमियान में ही चिकन के अंदर नमक भी डाल दीजिए स्वाद अनुसार और इसे मिक्स करते हुए फ्राई कर लीजिए जब तक कलर चेंज नहीं हो जाता हमारी चिकन का तब तक। चलिए चिकन का कलर चेंज हो चुका है। मैं चूल्हे को मीडियम आंच कर देती हूँ और इसमें मसाले डाल देती हूँ थोड़े से। तो सबसे पहले तो आधा छोटा चाय का चम्मच हल्दी पाउडर डाल दीजिए और मैं दो छोटे चाय के चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ। मुझे ज़्यादा स्पाइसी हम घर में खाते नहीं हैं, इसके लिए मैं स्पाइसी वाला नहीं डाल रही हूँ, लेकिन आप चाहें तो एक छोटा चाय का चम्मच स्पाइसी वाला डालें लाल मिर्ची का पाउडर और एक छोटा चाय का चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालें। वैसे इसमें ये वाली recipe में पर्टिकुलरली स्पाइस होता है, जी हाँ, नागपुर की है तो, लेकिन मैं स्पाइस नहीं डालती हूँ ज़्यादा, इसके लिए मैंने कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाला।
अब एक टेबलस्पून कसूरी मेथी सूखी हुई हाथों की मदद से क्रश करके डाल दें और मीडियम आंच पर बार बार चलाते हुए चिकन के साथ इन मसालों को भून लीजिए। तकरीबन तीन से चार मिनट तक भून लीजिए। अच्छा, मेरी पतीली थोड़ी थिक है बॉटम की तो चिटकेगा नहीं मसाला वगैरह। अगर आपको ऐसा डर लग रहा है आपकी पतीली पतली है तो आप चूल्हे को मीडियम के बजाय स्लो पर रखकर तीन चार मिनट तक भून लीजिए। चलिए तीन चार मिनट हो चुके हैं और ये बहुत ही अच्छे से भुना चुका है और बिल्कुल भी नीचे लगा नहीं है मेरा मसाला। तो अब मैं डाल देती हूँ एक कप गाढ़ी दही। ये दही नॉर्मल टेम्परेचर पे है और बिल्कुल भी खट्टी नहीं है और इसे डालकर बार बार चलाते हुए मीडियम आंच पर आपने तब तक भूनना है जब तक बस ये दही मिक्स नहीं हो जाती और हल्का सा इसमें उबाल आने नहीं शुरू हो जाता तब तक। क्योंकि अब जब ये उबाल आने लगे ये वाली दही के अंदर बार बार चलाते रहिएगा, तकरीबन समझिए ना आधे पौने मिनट में तो आ जाएगी। चूल्हा मीडियम पर है। जब हल्का उबाल आने लगे नमक चेक कर लीजिए, मुझे थोड़ा नमक कम लग रहा है, थोड़ा मैं नमक एडजस्ट कर लेती हूँ। और इसे हल्का उबाल आ जाए तो स्लो आंच कर कर ढक कर इसे तकरीबन पंद्रह मिनट तक पकने दीजिए, सो that हमारी जो चिकन है ये जो दही के पानी के अंदर ही अच्छे से गल जाएगी। अब ये ढक कर हमें रखते हैं इसे पंद्रह मिनट, तब तक हम दूसरी एक प्रिपरेशन कर लेते हैं। एक फ्राई पैन को अच्छा गरम कर लीजिए। गरम हो जाए तो दो टेबलस्पून साबुत धनिया डालकर उन्हें मीडियम आंच पर भून लीजिए। मैं स्लो से मीडियम आंच के दरमियान भून लेती हूँ, तकरीबन एक से दो मिनट लगेगी। जब अच्छा भून जाए तो स्लो कर दीजिए चूल्हे को। और यहाँ पर मैं डाल देती हूँ एक छोटे चाय का चम्मच सफ़ेद तिल, दो टेबलस्पून डेसिकेटेड कोकोनट यानी कि नारियल का बुरादा और एक छोटे चाय का चम्मच खसखस। ये सारे को डाल के आधे एक मिनट तक बार बार चलाते हुए भून लीजिए। मैं स्लो पर रखी हूँ। जो मॉइस्चर है बस हमारा ये है कि ये निकल जाना चाहिए और हल्का भून ले और हल्की हल्की सौंधी सौंधी खुशबू आने लगे, बस वहाँ तक ही हमें भूनना है। इसी के दरमियान में है ना, मैं यहाँ one fourth cup roasted peanuts ही है ये वाले, तो मैं डाल देती हूँ। इसे भी डालकर तकरीबन आ, सारी चीज़ समझिए ना, मैंने जो डाली है सेकेंड टाइम जो सारी चीज़ें डाली है उसे एक मिनट तक भून रही हूँ। तो आप देख रहे हैं हल्का कलर चेंज हो गया ना। तो अब मैंने चूल्हा कर दिया बंद और इसे ट्रांसफ़र कर लीजिए। और अच्छा ट्रांसफ़र करने के बाद ठंडा हो जाए तो मिक्सर जार के अंदर डालकर बहुत अच्छा बारीक होए तक ब्लेंड कर लीजिए बिना पानी डाले। चलिए इसे रख दीजिए साइड पर। बहुत ही अच्छा बढ़िया सा मसाला बन गया हमारा। अब इसका हो गया है पंद्रह मिनट। चिकन पूरी तरीके से नहीं गली है, बट अब सबसे पहले पंद्रह मिनट के बाद हम ये जो मसाला बनाकर रखे हैं अभी फ्रेशली जो ग्राइंड किया है ये डाल दीजिए पाउडर वाला मसाला और इसे एक बार चला लीजिए। चूल्हे को कर दीजिए फास्ट आंच और इसमें है ना एक कप पानी डाल दीजिए। अच्छा, अब आपको नमक तो डाले नहीं है हमने, तो ग्रेवी के हिसाब से भी तो डालना पड़ेगा ना, तो उस हिसाब से नमक एडजस्ट कर लीजिए और इसमें उबाल आ जाने दीजिए। जब उबाल आ जाए तो स्लो आंच करके ढक कर इसे तकरीबन सात से आठ मिनट तक दम पर पकने दीजिए। तो जो बाकी की भी चिकन है ना वो थोड़ी सी जो पकी हुई नहीं है वो पक जाएगी। कोशिश कीजिएगा कि चिकन के पीसेस बड़े आप रखें तो बेटर रहेगा। थोड़ा सा इस ग्रेवी को हल्का डार्क कलर होना चाहिए, तो थोड़ा डार्क कलर करने के लिए यहाँ पर मैंने फिर से फ्राई पैन के अंदर एक छोटा चाय का चम्मच साबुत धनिया और एक छोटा चाय का चम्मच साबुत ज़ीरा डाला है और इसे बार बार चलाते हुए भून लीजिए। हल्का कलर इनका चेंज हो जाए और अच्छी खुशबूदार खुशबू निकलने लगे तो चूल्हे को कर दीजिए बंद और इसे ट्रांसफ़र कर लीजिए सबसे पहले एक प्लेट के अंदर और इसके बाद बिना पानी डालकर एकदम पाउडर की तरह इसे पीस लीजिए और साइड पर रख दीजिए। चलिए सात मिनट हो चुके हैं, बट अभी भी आप देख सकते हैं तेल नहीं छूटा है। हमार हमें अभी भी आगे पकाना है कि तेल छूटने लगे। तो यहाँ पर ये जो मसाला हमने पीस के रखा है धनिया जीरे का, ये डाल दीजिए, तो इससे हल्का कलर भी गहरा होगा और थोड़ा सा तेल भी छूटेगा आगे जाके। अब इसमें अगर नमक लगे एडजस्ट करने जैसा तो एडजस्ट कर लीजिएगा। खूब सारी बारीक कटी हुई कोथमीर डाल दीजिए, यानी कि हरा धनिया। मैं दो हरी मिर्चियाँ स्लिट मार कर डाल रही हूँ क्योंकि मैंने ज़्यादा स्पाइसी वाला ये नहीं डाला था लाल मिर्ची का पाउडर। अगर आपने स्पाइसी वाला डाला हो तो ये हरी मिर्चियाँ मत डालिएगा। अब ये स्लो पर ही है, इसे ढककर दो तीन मिनट तक दम पर पकने दीजिए। तब तक पकाएं जब तक तेल नहीं छूट जाता। दो तीन मिनट ही लगेगी। ये देखिए बढ़िया सा बन चुका है। चूल्हे को कर दीजिए बंद। तो ये बन गया है नागपुर का फेमस chicken korma, जिसे तौला भी कहते हैं, जो मैंने आपसे कहा है कि मटन में यूजुअली बना जाता है। बहुत ही डिलीशियस है और बहुत ही मज़ेदार लगेगा आपको खाकर। आप चाहें तो रोटी, पराठा, फुल्का, बटर नान किसी के भी साथ सर्व कर सकते हैं। वैसे इनमें से कुछ की recipe लिंक्स मैं आपके लिए डिस्क्रिप्शन के अंदर डाल देती हूँ, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। ये recipe थोड़ी स्पाइसी होती है, नागपुर की है, तो यहाँ लाल मिर्ची का पाउडर स्पाइसी वाला भी डाला जाता है, मैंने नहीं डाला है, आप आपके हिसाब से वो डाल दीजिएगा। अगर आपके पास भुनी हुई सींग ऑलरेडी रखी हुई नहीं है तो आप कच्ची सींग लीजिए, उसे सबसे पहले उसे रोस्ट कीजिए वन फोर्थ कप को। अच्छी भून जाए दो तीन मिनट के अंदर तो निकाल लीजिए, अच्छी ठंडी हो जाए तो छील निकाल लीजिएगा और फिर बाकी की सारी चीज़ें भूनिए और एक साथ सारों को पीस लीजिएगा। अगर आपके पास नारियल का बुरादा भी नहीं है, डेसिकेटेड कोकोनट, कोई बात नहीं, जो सूखा नारियल आता है दो इंच का लीजिएगा, उसे बारीक बारीक पीस कीजिए और जब आप साबुत धनिया डालते हैं फ्राई पैन के अंदर, उसी समय बारीक पीस करे हुए ये नारियल का जो सूखा नारियल है इसके पीसेस डाल दीजिएगा और भून लीजिएगा सबसे पहले ये दोनों को, फिर तिल और खसखस डाल के आधे एक मिनट तक भून कर फिर निकाल लीजिएगा।
तो है ना मज़ेदार recipe आज की। अगर आज की recipe अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले video के लिंक। और फिर हाँ, जल्द से जल्द हाजिर होंगी नई शानदार दमदार recipe के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।